ओके, तो चलिए इस वाले वीडियो में हम बात करते हैं आईपी सर्विसेज की नेक्स्ट जो आपकी पार्ट है that is ACL, access control list. तो ACL का इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं और फिर बात करेंगे कॉन्फ़िगरेशन की, राइट। तो इस वाली वीडियो में हम देखेंगे इंट्रोडक्शन और जो इसका थियोरेटिकल पार्ट है, एंड नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे प्रैक्टिकल्स, राइट, लैब्स। चलिए, तो ACL क्या है, देखिए ज़रा नाम से अगर आप देखें, Access control list, कि राउटर के थ्रू आप किसी भी डिवाइस का जो नेटवर्क में एंड डिवाइसेज हैं <clears throat> sorry, उनके एक्सेस को आप रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। कैसे? अगर मैं आपको दिखाऊं एक सिंपल सा नेटवर्क यहाँ पे, तो I think मैंने एक नेटवर्क बनाया था, yes this one. Okay, pardon me for the voice, तो थोड़ा कोल्ड का इश्यू है, राइट। तो ये देखिए <clears throat> sorry, यहाँ पे अगर आप चाहते हैं कि ये वाला जो पीसी है और यहाँ पे अगर कोई सर्वर लगा होता, राइट, इस तरह से देखिए ज़रा, सी this one, तो ये पीसी इस सर्वर को एक्सेस ना कर पाए, राइट। तो आप उसके लिए, ये बाकी लोग करते रहे लेकिन टेन डॉट थ्री इस सर्वर को एक्सेस ना कर पाए, इस तरह के कामों के लिए आप क्या यूज़ करते हैं, ACL, access control list. तो अभी तक आपने जब पढ़ा है CCNA जो हम कर रहे हैं अभी, राउटर का काम क्या था बेसिकली, पैकेट को रिसीव करना और डेस्टिनेशन आईपी एड्रेस के बेस पे उसको आगे फॉरवर्ड करना। तो यही एक काम था, उसी के लिए हमने राउटिंग प्रोटोकॉल और वो सब पढ़ा था। अच्छा, अभी हम क्या कर रहे हैं, ACL में एक एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रहे हैं राउटर को, और वो क्या है, पैकेट फिल्टरिंग की, राइट। तो राउटर अभी पैकेट फॉरवर्डिंग के साथ साथ क्या करेगा, पैकेट फिल्टरिंग। तो उसके लिए कुछ कंडीशन रखेंगे हम, वो सारी कंडीशन किसके थ्रू पढ़नी है हमने, ACL access control list के थ्रू, राइट। तो अभी एक सिंपल सा एग्जांपल लेके चलिए ज़रा। जैसे मान लीजिए कि आ, मैं किसी कॉलेज में पढ़ता हूँ, राइट, मुझे फ़ीस देनी है और जब तक मैं टाइम पे फ़ीस देता रहता हूँ तो मेरी क्लासेस चलती रहेंगी। जब तक, जैसे मान लीजिए मेरे जैसे पाँच सात लोग और हैं, सेवेंटी एटी अगर स्टूडेंट्स की बात करें क्लास में, तो क्या होगा, जो ट्रेनर होगा या जो मैनेजमेंट होगी वो एक लिस्ट बना देंगे कि ये पांच लोग सात लोग ऐसे हैं जो डिफ़ॉल्टर हैं, जिन्होंने फ़ीस नहीं दी है, तो वो गार्ड को या किसी को भी वो लिस्ट पकड़ा देंगे, राइट। पहले तो लिस्ट बनी, फिर वो उसको पकड़ा देंगे कि ये जो लिस्ट के बंदे हैं इनको एंट्री नहीं देनी है क्लास के अंदर या कॉलेज के अंदर। ऐसा ही काम करना अपने राउटर में। राउटर पे जब ACL हम अप्लाई करेंगे, इसका मतलब यही है कि पहले हम एक लिस्ट बनाएंगे जिसके अंदर परमिट और डिनाई रहेंगी कि इस आईपी को परमिट करना है, इसको डिनाई करना है, और फिर राउटर के इंटरफेस पे हम वो लिस्ट लगा देंगे, राइट। तो यहाँ से हमारे कहने का मतलब ये हुआ कि राउटर जो आपका पैकेट्स को रिसीव कर रहा है उनको फिल्टर करेगा और उस फिल्टर के बेस पे डिसीजन लेगा कि आप उसको अलाउ करवाना चाहते हैं या उसको डिनाई करवाना चाहते हैं। अब देखिए ज़रा, राउटर के अंदर या नेटवर्क के अंदर दो तरह की ट्रैफिक हो सकती है।
किस तरह से, देखिए मैं अगर आपको दिखाऊं यहाँ सिमुलेशन में, और इस लैब के लिए मैंने क्या है पैकेट ट्रेसर को चूज़ किया है, जीएनएस को नहीं, क्योंकि आपको पता है जीएनएस में आप पैकेट्स भेज के नहीं देख सकते, तो मुझे यहाँ पे उसकी ज़रूरत थी, तो मैंने पैकेट ट्रेसर चुना है। सी, यहाँ से जब आप कोई सोर्स टू डेस्टिनेशन पैकेट भेजते हैं तो जब भी राउटर की तरफ F A zero by zero की तरफ एंटर हुआ है ये पैकेट, तो ये इनबाउंड था। जब ये बाहर निकलेगा इट मीन्स ये आउटबाउंड है। तो ये आपको हमेशा याद रखनी है, ये ट्रैफिक इन होगी इनसाइड जाते हुए और इंटरफेस से बाहर निकलते हुए आउट होगी, राइट। चलिए, तो ये याद रखना है आपको, और इन्हीं दो, यही दो तरह की ट्रैफिक नेटवर्क में हो सकती है और इन्हीं के ऊपर आपको ACL अप्लाई करना है। चलिए, और एक इंटरफेस के ऊपर प्रैक्टिकल वाले पार्ट में मैं आपको बताऊंगा लैब वाले में कि आप सिर्फ दो ही ACL अप्लाई कर सकते हैं, एक इनसाइड जो इनकमिंग ट्रैफिक है उसके ऊपर और एक जो आउटगोइंग ट्रैफिक है उसके ऊपर। दो से ज़्यादा आप लिस्ट नहीं लगा सकते। इसको, ये बहुत कंफ्यूजिंग सी एक थोड़ी टर्म है, आप हमेशा याद रखिएगा। इंटरफेस पे बोलते हैं कि एक ही ACL लगती है, इंटरफेस पे एक ACL नहीं लगती, बट यस एक डायरेक्शन में एक ACL लगती है। आप इसको ऐसे याद रखिएगा, पर इंटरफेस पर डायरेक्शन आप एक इंटर, सॉरी एक ACL अप्लाई कर सकते हैं। अब डायरेक्शन मतलब एक तो इनसाइड हुई, एक आउटसाइड हुई, तो टोटल कितनी ACL हो चुकी है अपनी, दो। तो एक इंटरफेस पे दो ACL आप अप्लाई कर सकते हैं, राइट। चलिए, अब ACL बनाने कैसे हैं, तो जहां देखिए यहाँ पे दो पॉइंट्स लिखे हैं मैंने, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Read from top to bottom and first encountered statement is executed first. इसका मतलब क्या हुआ, अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ, देखिए अभी मैं आईपी की बात नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ समझाने के लिए, अदरवाइज ये एक्स वाई जेड की जगह आईपी होंगी। मैंने लिख दिया परमिट, और परमिट में क्या लिखा टेन डॉट वन, उसके बाद मैंने लिख दिया डिनाई टेन डॉट वन। अब क्या लगता है ये जो टेन डॉट वन आईपी थी ये परमिट होगी या डिनाई होगा? तो अभी एक रूल लिखा है हमने वहाँ पे कि जो राउटर काम करता है या जो ACL काम करती है वो किस बेसिस पे करेगी, वो लिस्ट को रीड करेगी टॉप टू बॉटम इस तरह से, और जो पहले स्टेटमेंट उसको दिखी वो उसको एग्जीक्यूट कर देगी। तो पहले स्टेटमेंट कौन सी आई है, परमिट की या डिनाई की? परमिट। तो नीचे चाहे आप डिनाई भी लिखें, लेकिन परमिट कर दिया एक बार शुरू में तो वो परमिट है, डिनाई नहीं होगा। ओके, अच्छा, उसके बाद फिर एक और स्टेटमेंट लिखी है कि जो लास्ट में ना एक इम्प्लिसिट डिनाई होता है at the end of every list. क्या मतलब हुआ, मान लीजिए मेरे पास टोटल आईपी थे पाँच, कौन से कौन से, ten dot one dot two dot three dot four and dot five, इस तरह से। एक को मैंने परमिट कर दिया। अब क्या लगता है जो dot two three four five बचे हैं ये परमिट होंगे या डिनाई होंगे? ये रहेंगे डिनाई, क्योंकि एंड में जब आप कुछ नहीं लिखते इसका मतलब वो डिनाई होता है। आप एक चीज़ सोच के देखिए, ह्यूमन नेचर की अगर हम बात करें, कोई अजनबी बंदा हमसे मिलता है तो हम उस पर ट्रस्ट करते हैं, यस और नो?
नहीं करते। आपका सिंपल सा आंसर यही है, क्योंकि जब तक वो कुछ सोशल पैरामीटर्स पे खरा नहीं उतरता है हमारे अकॉर्डिंग, हम ट्रस्ट नहीं करते। तो राउटर में भी वही है, जब तक आप उसको कोई कमांड नहीं देंगे तो अननोन कमांड है उसके लिए, और वो हमेशा उसको क्या करेगा, डिनाई। तो इसके लिए अगर आपको मान लीजिए बाकी सब डिनाई करने थे तो ठीक है, लेकिन अगर आपको सिर्फ टेन डॉट वन डिनाई करना था, मान लीजिए इसको डिनाई किया और बाकी सबको क्या कर देंगे, परमिट एनी, मतलब एक जो डिनाई था वो डिनाई रहेगा और बाकी सब dot two three four five ये क्या हो जाएंगे, परमिट। तो ये दो पॉइंट आपको ज़रूर याद रखने हैं। कौन से? List top to bottom read की जाएगी और जो पहले स्टेटमेंट आएगी उसको एग्जीक्यूट करेगा राउटर फर्स्ट, और सेकंड क्या था, लास्ट में एक इम्प्लिसिट डिनाई रहता है। तो आपको देखना है, जैसे हम कॉन्फ़िगरेशन वाला पार्ट करेंगे उसमें मैं आपको बताऊंगा कि स्टेटमेंट लिखने के बाद जो डिनाई करना उसको डिनाई कर दो और लास्ट में परमिट एनी आपको लिखना रहता है। चलिए आगे देखते हैं कि क्या बात है इसमें नेक्स्ट स्लाइड के अंदर। ACL configuration ये मैं आपको बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में, बट जल, फिलहाल ये जान लीजिए ACL का जो कॉन्फ़िगरेशन वाला पार्ट है उसमें दो आपके स्टेप आते हैं। पहला है स्टेप लिस्ट क्रिएट करना और दूसरा है स्टेप लिस्ट को अप्लाई करना। तो लिस्ट क्रिएट कहाँ होगी, थर्ड मोड में, ग्लोबल कॉन्फ़िग मोड में, और अप्लाई कहाँ पे होगी, ट्रैफिक जहाँ पे इनबाउंड और आउटबाउंड पता चलता है, और वो कहाँ पता चलेगा आपका इंटरफेस पे, राइट। तो ये मैं अभी आपको कॉन्फ़िगरेशन वाला पार्ट नहीं करवा रहा हूँ। Then अच्छा, फिर आपका आता है टाइप्स ऑफ ACL. ये भी थोड़ा सा कंफ्यूज करने वाली टर्म है। देखिए बस फिलहाल इतना याद रखिए, फिलहाल क्या हमेशा इतना याद रखिएगा कि दो ही टाइप की ACL होती है, एक स्टैंडर्ड है और एक एक्सटेंडेड। जब भी आपको चार तरह की मिल सुनने को मिले तो वो गलत नहीं है, जस्ट इतना याद रखिए वो उनको कॉन्फ़िगर करने के तरीके हैं। स्टैंडर्ड को भी दो तरीके से कॉन्फ़िगर कर सकते हैं आप और एक्सटेंडेड को भी। वो दो तरीके कौन से कौन से, आप एक तो नंबर के बेस पे ACL बना सकते हैं और दूसरा आप नाम के बेस पे। थोड़ा सा हिंट दिखाता हूँ आपको। जैसे अगर आप राउटर पे जाएं थर्ड मोड में, तो पहला स्टेप क्या था, लिस्ट क्रिएट करना। चलिए तो एक बार क्रिएट करके दिखाता हूँ आपको। शुरू कहाँ से करना है, एक्सेस लिस्ट, राइट। अभी यहाँ पे क्वेश्चन मार्क करेंगे तो दो टाइप है, कौन सा, स्टैंडर्ड है और एक्सटेंडेड है। तो नंबर के बेस पे यहाँ पे आप कॉन्फ़िगर कर रहे हैं। स्टैंडर्ड का नंबर क्या है, एक सौ निन्यानवे तक का, और एक्सटेंडेड का नंबर क्या है, सौ से एक सौ निन्यानवे तक का। तो राउटर को कैसा पता चलेगा कि आपने स्टैंडर्ड लिस्ट लगाई है या एक्सटेंडेड लगाई है, अगर नंबर वाले की बात कर रहे हो तो 50 अगर लिखा है तो वो कैसी लिस्ट होगी आपकी, स्टैंडर्ड समझ जाएगा राउटर आपका। और अगर आपने 50 की जगह लिख दिया 150 तो राउटर समझ जाएगा ये कैसी है, एक्सटेंडेड। फिर बात करते हैं नाम वाले की, तो नाम आईपी से स्टार्ट होता है, आईपी एक्सेस लिस्ट। यहाँ पे देखिए आपको बताना पड़ेगा राउटर को, अब राउटर खुद नहीं समझेगा। जैसे एक्सटेंडेड, फिर एक नाम देना पड़ेगा क्या, टेस्ट लिस्ट, कोई भी एक नाम आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से दे सकते हैं। तो ये दो तरीके हैं जिसके बेस पे आप लिस्ट को कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो टाइप कितने हुए बेसिकली आपके दो, स्टैंडर्ड एंड एक्सटेंडेड। आगे इनको कॉन्फ़िगर करने के भी दो दो तरीके हैं, number based and name based.
चलिए, तो स्टैंडर्ड और एक्सटेंडेड में फ़र्क क्या है देखिए, तो फिलहाल चलिए हम डिस्कस कर लेते हैं नेक्स्ट में सिर्फ कॉन्फ़िगरेशन। स्टैंडर्ड में इसकी लिमिटेशन मैं एक बार आपको बता देता हूँ जल्दी से। तो तीन लिमिटेशंस हैं। एक तो क्या है कि जो Standard acl जब हम कॉन्फ़िगर करेंगे तो आपको पता लगेगा उसमें सिर्फ ना सोर्स एड्रेस का जिक्र होता है, आपको ये नहीं पता रहता कि डेस्टिनेशन कौन सी है जिसको ब्लॉक करना है। तो इसलिए इसको आप हमेशा डेस्टिनेशन राउटर पे ही रेकमेंड करते हैं कि डेस्टिनेशन पे लगाइए। इसका एग्जैक्ट मीनिंग आपको कॉन्फ़िगरेशन के टाइम पे समझ आएगा। दूसरा, जैसे मैं क्या बोलता हूँ कि सोर्स और डेस्टिनेशन समझिए, जैसे मैं कहता हूँ कि ये जो पीसी था इस सर्वर को एक्सेस ना कर पाए, इस वाले को, इधर से पैकेट चलेगा, इधर रिसीव होगा, तो ये सोर्स होगा आपका, ये आपकी डेस्टिनेशन होगी। तो जो आपकी Standard acl है वो इस साइड पे लगती है, डेस्टिनेशन की साइड पे। क्यों लगती है वो नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे। सेकंड, तो देखिए मैं क्या चाहता हूं कि ये जो पीसी था इस सर्वर को एक्सेस ना कर पाए, पर मैंने ये तो नहीं कहा कि ये सर्वर भी पीसी को एक्सेस ना कर पाए, राइट। तो इसका मतलब ये हुआ कि जैसे मैं बोलता हूं कि कुलदीप संदीप से बात ना कर पाए, लेकिन ये नहीं कहा कि संदीप भी कुलदीप से बात ना कर पाए। थोड़ा इलॉजिकल लगेगा आपको, बट यस नेटवर्क में ऐसा होता है कि आपको वन साइड कम्युनिकेशन नहीं चाहिए लेकिन दूसरे साइड चाहिए, तो ये पॉसिबल है, राइट। जैसे, अ, अगर आप कॉन्फ्रेंसिंग करते हैं, जैसे आप वेबिनार अगर कभी आपने या ऑनलाइन क्लासेस ली हो, तो एक साइड से उधर वाला बंदा म्यूट रहता है और जो ट्रेनर है वो बोलता रहता है, तो ये आपका होता है। थर्ड इसके अंदर पॉइंट क्या आता है एक और आपका, देखिए कि जो आपका टू वे कनेक्टिविटी ब्लॉक हुई, ठीक है। अच्छा, इसमें क्या है, मैंने क्या बोला था, सिर्फ मेरे को सर्वर ब्लॉक करना था Standard acl में ना, लेकिन ये लिमिटेशन है कि इसमें आप सिंगल पीसी सिंगल डिवाइस को नहीं, ये पूरा नेटवर्क ब्लॉक होता है, राइट। तो ये पूरा प्रैक्टिकली मैं आपको बताऊंगा, करके दिखाऊंगा लैब के अंदर। फिलहाल इस वीडियो के अंदर इतना ही, राइट। तो yes, thank you so much guys for watching this video and supporting the channel. And yes, next video में बात करेंगे कि Standard acl और Extended acl इन सबको कॉन्फ़िगर करना है कैसे, एंड ये जो हमने डिफरेंसेस अभी पढ़े थे इनका मेन एक्चुअली प्रैक्टिकल मीनिंग क्या है, राइट। So thank you.